तो डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो महासंग्राम होने वाली है बी ए 2nd semester Hindi की। तो जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा लगी हुई है उनको मैं भरोसा दिला रहा हूं कि इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, क्योंकि यही वीडियो से आपकी परीक्षा में सारे के सारे क्वेश्चन आएंगे, तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। क्योंकि इस वीडियो में मैंने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए जो 2021, 22, 23 में लगातार पूछे जा रहे हैं, इस बार 24 में भी पूछे गए हैं और आपकी परीक्षा में आने की संभावना है। इस वीडियो में क्वेश्चन तो महत्वपूर्ण है ही, साथ साथ में उसका उत्तर भी मैंने तैयार किया ताकि आपको इधर उधर भटकने की आवश्यकता न पड़े। सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो पूरी देख लीजिए, बस आपके सारे के सारे कल्याण हो जाएंगे, मतलब आप परीक्षा में अच्छे काफ़ी नंबर ले आएंगे, ठीक है। आप लोग खुद ही जब पेपर देखकर आएंगे तो बोलेंगे कि सर हाँ आपने जो बताया था वही आए थे क्वेश्चन, ठीक है। प्रूफ के तौर पे एक मैं पहले मॉडल पेपर, मतलब 2-3 मिनट में एक मॉडल पेपर प्रस्तुत कर दे रहा हूँ ताकि आप देख लीजिए कैसा पेपर आ रहा है 2024 में, जो आपकी परीक्षा कल परसों लगी है उसका देख लीजिए, मतलब कि ऐसे ही आएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर की ओर बढ़ेंगे। बी आपका पार्ट वन एक बी यानी फर्स्ट ईयर है, सेमेस्टर आपका सेकेंड है, वर्ष 2024 इसी वर्ष का पेपर है ये। सब्जेक्ट आपका हिंदी है, प्रश्न पत्र का नाम karyalayi hindi aur computer है। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे आपकी परीक्षा में कार्यालय यानी कि ऑफिस पे जुड़े होंगे और कंप्यूटर पे जुड़े होंगे, यानी कि karyalayi hindi ऑफिस की जो ऑफिसों में जो हिंदी का यूज किया जाता है उससे जुड़े और कंप्यूटर से जुड़े क्वेश्चन होंगे। समय आपको 2 ही घंटे का मिलेगा, ध्यान रखेंगे, और पूर्णांक 75 नंबर का होगा। सबसे पहले आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, यहाँ पर पूरी दिशा निर्देश दी होगी, जब भी आप देने जाएंगे तो ये पूरा पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार के होंगे, देखो देख लीजिएगा, ठीक है। karyalayi hindi वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और हिंदी भाषी चार प्रदेश, पारिभाषिक शब्दावली, पत्र कितने प्रकार के होते हैं, कंप्यूटर का हृदय किसे कहा जाता है, ये सब कॉमन क्वेश्चन है, परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है। ईमेल का पूरा नाम डब्ल्यू डब्ल्यू के, सब सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, जिनको आप लोग एक बार पढ़ेंगे बस याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये अति लघुत्तरीय में आपके 10 प्रश्न पूछे जाएंगे जो आपकी परीक्षा लगी हुई है, और कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन भी होंगे, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे के सारे यही आएंगे, लेकिन 10 क्वेश्चन अति लघुत्तरीय के हैं, तो इसमें से कम से कम 5 से 6 क्वेश्चन इसी अति लघुत्तरीय में से आपकी परीक्षा में फंसेंगे जो कल हो गई, ठीक है, आपकी परीक्षा। ओके, उसके बाद आ जाएंगे हम खंडबा की ओर। खंडबा में आपको लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसमें भी तो सेम टू सेम दिशा निर्देश दी गई भैया, कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में आंसर करना है, ठीक है, पूरी जानकारी लिखी गई है, पढ़ लीजिएगा। उसके बाद क्वेश्चन पे आ जाइएगा। राजभाषा और karyalayi hindi से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन है। वर्तमान समय में पारिभाषिक शब्दावली की क्या उपयोगिता है, करंट समय में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पत्र लिखने को उपयोगिता बताइए, मतलब कि अगर आपको एक कोई लेटर लिखना है, वो हो सकता है कि छुट्टी के लिए हो, हो सकता है कि वो आ, फीस माफ़ी के लिए हो सकता हो, आप बीमार हैं तो उसके लिए पैसे की ज़रूरत है, तो विभिन्न प्रकार के जो एप्लीकेशन है उनमें से कोई ना कोई एक एप्लीकेशन लिखने के लिए आएगा। प्ररूपण जो कि बरसों से पूछा जाने वाला क्वेश्चन हमेशा आता है, ठीक है। और इंटरनेट के विकास, हिंदी के विकास के क्षेत्र में इंटरनेट का क्या रोल रहा है, तो बहुत बड़ा रोल रहा, बहुत अच्छे से आप लोग लिख सकते हैं इसके बारे में, क्योंकि इंटरनेट जब से आया वो हर फील्ड में उछाल ही मार रहा है, ठीक है। अगला ई शिक्षण क्या है, तो ई शिक्षण आप लोग जानते हैं कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो ये ई शिक्षण है, मतलब कि ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं। पीपीटी फिर क्वेश्चन आएगा, power point presentation, power point presentation, PPT power point presentation फिर क्वेश्चन आएगा कि आपको एक फ्लाइट कैसे बनाना है, ठीक है।
उसके बाद दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, इसमें पूरी दिशा निर्देश दी गई, इसको पढ़ लेना है। उसके बाद क्वेश्चन की ओर आ जाना, ये प्रमुख प्रश्न है, ये महत्वपूर्ण है, दूसरा वाला भी महत्वपूर्ण है, तीसरा वाला भी महत्वपूर्ण है। तो दीर्घ उत्तर में तीन प्रश्न जो दिए गए हैं ये हज़ारों बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, मतलब कि जितने भी बार बीए की परीक्षा हुई जब से ये सेमेस्टर प्रणाली लागू हुआ तब से क्वेश्चन आ ही आ ही रहा है। तो ये तीनों के तीनों महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इन सभी प्रश्नों का उत्तर मैंने बाकायदा तैयार कर लिया है। कुल मिला के इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं इन सभी का उत्तर मैंने तैयार कर लिया है और इन प्रश्नों के अलावा अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, उनके भी उत्तर तैयार हैं, जो कि हम आपको ले चलते हैं महासंग्राम पीडीएफ की ओर। ठीक है, चलिए आते हैं। तो डियर स्टूडेंट, अब हम आ चुके हैं महासंग्राम पीडीएफ की ओर। इसी पीडीएफ से आपकी परीक्षा में सारे प्रश्न आएंगे 100% गारंटी के साथ। आप लोग प्रूफ कब देखेंगे, मेरी बात का विश्वास करेंगे तब, वरना जब पेपर देंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि हाँ सर ने जो बताया था वही प्रश्न आए कि नहीं आए। देख लीजिएगा, चाहे आएंगे पक्का। तो पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्द की विशेषताएं क्या हैं, पारिभाषिक शब्द के बारे में बताइए। तो चलिए इसका उत्तर जानते हैं। तो उत्तर लिखेंगे, ऐसे शब्द, ध्यान से सुनेंगे, ऐसे शब्द जो किसी विशेष ज्ञान के क्षेत्र में एक निश्चित अर्थ में प्रयुक्त होते हैं उसे पारिभाषिक शब्द कहते हैं। पारिभाषिक शब्द का मतलब यही हुआ सिंपल सा कि उसका कोई निश्चित अर्थ, उसका कोई निश्चित मतलब निकलता हो किसी भी शब्द का। ऐसे शब्द जिनका कोई एक निश्चित अर्थ और मतलब निकलता हो, प्रयुक्त होते हों, उसको हम पारिभाषिक शब्द कहेंगे। इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। पारिभाषिक शब्द होते हैं और जो शब्द एक निश्चित अर्थ में प्रयुक्त नहीं होते वो सामान्य शब्द होते हैं, मतलब जिनका अर्थ जो है वो एक सामान्य शब्दों में नहीं निकलता है, ठीक है, मतलब कि एक निश्चित अर्थ में प्रयुक्त नहीं होते हैं, ठीक है। ऐसे शब्द जो एक निश्चित अर्थ में, मतलब कोई एक निश्चित अर्थ नहीं है उसका, ठीक है, उसके अन्य अर्थ भी निकल सकते हैं, तो उसको हम लोग सामान्य अर्थ, सामान्य शब्द वाले शब्द बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और यहीं पर अगला पॉइंट है कि पारिभाषिक शब्द का अर्थ जिसकी सीमाएं बांध दी गई हों और जिनकी सीमाएं नहीं बांधी जाती वो साधारण शब्द होते हैं, ध्यान रखेंगे। जिनकी जो सीमाएं हैं बांध दी जाती हैं उसको हम पारिभाषिक शब्द कहेंगे और जिनकी सीमा नहीं बांधी जाती उनको हम आ, कहेंगे सामान्य शब्द। एग्जाम्पल के रूप में समझ लेते हैं, हालांकि मैंने अपने खुद से ये एग्जाम्पल सेट किया है। अगर फल की बात की जाए तो फल के बहुत सारे अर्थ निकलेंगे, केला आ जाएगा, आम आ जाएगा, ठीक है, सेब आ जाएगा, अंगूर आ जाएगा, बहुत सारे फल आ जाएंगे। लेकिन वहीं पर बात किया जाए कि अनार, ठीक है, या फिर आप बात कर सकते हैं एप्पल, ठीक है, तो एप्पल का मतलब क्या होता है, सेब ही तो होता है, एप्पल का मतलब दूसरा तो होता नहीं, क्यों, ठीक है। तो एप्पल के जो अर्थ है वो बांध दिया गया कि हाँ सेब ही होता है, लेकिन फल फ्रूट्स में बहुत सारे फल आ जाएंगे तो उसके कोई बंधा नहीं है, ठीक है। तो ये इस प्रकार समझ लीजिए। अगला प्रश्न है कि संक्षेपण की परिभाषा दीजिए। संक्षेपण एक बहुत बड़ा टॉपिक है, संक्षेपण जुड़े कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछे जा चुके हैं, तो ध्यान से सुन लीजिए। संक्षेपण अथवा सार लेखन संक्षेपण बोलिए या फिर सार लेखन बोलिए, इसका मतलब होता है कि फिर अनुच्छेद, परिच्छेद, विस्तृत टिप्पणी अथवा प्रतिवेदन को संक्षिप्त कर देना। मतलब कि कोई मैटर है, कोई बात है या फिर कोई विस्तृत चीज़, बड़ी चीज़ है, उसको शॉर्ट कर देना, कम शब्दों में प्रस्तुत कर देना, यानी कि बहुत बड़ी बात कम शब्दों में कह देना, उसको संक्षेपण कहते हैं। किसी बड़े पाठ, निबंध, लेख, शोध, प्रबंध आदि में मुख्य विचारों, तर्कों आदि को लघु, ठीक है, लघुतर आकार में प्रस्तुत करना संक्षेपण कहलाता। मतलब कि कोई भी निबंध है, कोई भी मैटर है, उसको कम शब्दों में प्रस्तुत कर देना, कम शब्दों में लिख देना ही संक्षेपण है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। अगला कि संक्षेपण की विशेषता क्या क्वालिटी है, तो पहली विशेषता है कि विषय वस्तु के मूल भाव की संक्षिप्त सरल अभिव्यक्त संक्षेपण या सार लेखन की मुख्य विशेषता होती है। सार लेखन में मूल भाव, विचारों, बातों तथा तथ्यों का रक्षण आवश्यक होता है। मूल अनुच्छेद में व्यक्त या निरूपित मुख्य विचार, मूल अनुच्छेद में व्यक्त या निरूपित मुख्य विचारों एवं भावों की क्रमबद्ध स्थापना संक्षेपण की दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार संक्षेपण के बारे में लिखेंगे, ये भी महत्वपूर्ण है। पल्लवन, ये हार्ड लेवल क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, तो पल्लवन के बारे में जानते हैं, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। ये सारे के सारे क्वेश्चन मैं अपने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने सब पेपर एनालिसिस किए हैं, उसी हिसाब से सारे क्वेश्चन तैयार किए हैं और उसके उत्तर तैयार किए हैं। तो टेंशन मत लीजिएगा, हम बहुत हार्ड वर्क के प्रश्न तैयार किए हैं और उसके उत्तर तैयार किए हैं, तो ये सब आपकी परीक्षा में आएंगे ही आएंगे, नोट कर लीजिए। पल्लवन का अर्थ जानते हैं, तो पल्लवन का सिंपल सा मतलब अर्थ होता है कि किसी भाव का विस्तार करना। कोई चीज़ है, कोई भाव है, कोई भाव उत्पन्न हो रहा है, कोई कहावत उत्पन्न हो रही है, ठीक है, तो उस चीज़ का विस्तार में प्रस्तुत करना। तो वही यहाँ पर कहा गया है कि किसी भाव का विस्तार करना, इसमें किसी, ठीक है, उक्त वाक्य, सुयुक्त कहावत, लोकोक्तियाँ आदि के अर्थ को विस्तार से प्रस्तुत करना ही पल्लवन कहलाता है। सिंपल सी परिभाषा है, इतना लिख देंगे तब भी पूरे नंबर मिलेंगे, बाकी आप डिटेल में बना के लिख सकते हैं। पल्लवन की एक और परिभाषा आप लोगों की समझ मैंने प्रस्तुत की, अगर वो नहीं समझ में आ रही तो ये पढ़ लीजिएगा। पल्लवन का शाब्दिक अर्थ है किसी विषय विचार का विस्तार, ठीक है। कोई आपका विषय है, कोई आप विचार विमर्श कर रहे हैं तो उस चीज़ का विस्तार से मतलब कि डिटेल में, ठीक है। इसके अंतर्गत भाव या विचार का अर्थ स्पष्ट किया जाता है। लेखन की इस क्रिया को हिंदी में पल्लवन कहते हैं, ठीक है। तथा वृद्धिकरण, विशदीकरण, संवर्धन, भाव विस्तार आदि पल्लवन के अनन्य नाम है। तो ध्यान रखेंगे, इस प्रकार लिखेंगे पल्लवन के बारे में। बिल्कुल सिंपल परिभाषा हमने तैयार की कि आप आठवीं क्लास, दसवीं क्लास के भी हैं तब भी आसानी से समझ जाएं, ठीक है। अगला कि ई पाठशाला से आप क्या समझते हैं? ई पाठशाला मतलब इलेक्ट्रॉनिक लाइब्रेरी बोल सकते हैं, ठीक है, या फिर लर्निंग हब बोल सकते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा, शिक्षा मंत्रालय ने बताया है कि ई पाठशाला की वेबसाइट, मतलब कि शिक्षा मंत्रालय जो शिक्षा का पूरा मैनेजमेंट करती है, जिसको बोलते हैं आप लोग यूजीसी, ठीक है। यूजीसी क्या है ना, पूरे जितने भी विश्वविद्यालय हैं उपलब्ध शिक्षा मंत्रालय बताया गया है यहाँ पर, शिक्षा, ठीक है, शिक्षा मंत्रालय, ये जितने भी शिक्षा से संबंधित कॉलेज हैं, स्कूल हैं, इन सभी चीज़ लोगों, इन सभी चीज़ों को मैनेजमेंट जो है वो शिक्षा मंत्रालय के पास है, ठीक है, जो कि सेंट्रल, ठीक है, सेंट्रल, एक मिनट, हाँ एक मिनट, हाँ, सेंट्रल एजुकेशन मिनिस्टर, ठीक है, यानी कि केंद्रीय शिक्षा मंत्री। तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने शिक्षा मंत्रालय के अंतर, मतलब कि शिक्षा मंत्रालय में ये सब चीज़ें इंक्लूड की हैं। तो शिक्षा मंत्रालय जो है वो आ, आ, एक वेबसाइट जारी की है, ठीक है, और उस वेबसाइट के अंतर अंदर आपको एक कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक की एनसीईआरटी की जितनी भी बुक्स हैं वो अपलोड कर दी गई हैं, ताकि छात्र बिना कहीं इधर उधर भटके वहाँ से अपनी पढ़ाई कर सकता है, ठीक है। तो ये है आपका ई पाठशाला, ध्यान रखेंगे। ई पाठशाला बहुत बड़ा हब है जहाँ पर आपको कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक की बुक्स अपलोड मिलेंगे, वो भी फ्री में, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अधिसूचना क्या है, बहुत ही प्रमुख प्रमुख प्रश्न है, क्वेश्चन आ सकता है कि अधिसूचना किसे कहते हैं या भाई अधिसूचना की परिभाषा दीजिए। तो लिखेंगे अधिसूचना का अर्थ विशेष सूचना, अधिसूचना का मतलब होता है विशेष सूचना, और इसको लिखेंगे सरकारी नियम, चेतावनी, आदेश, नियुक्त अवकाश, ठीक है, आदि से संबंधित सूचना को संबंधित व्यक्ति एवं आम जनता के लिए राजपत्र में प्रकाशित किया जाता है, इसे हम अधिसूचना के नाम से जानते हैं, ध्यान रखेंगे। प्रमुख प्रश्न है, सिंपल सी परिभाषा है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि पॉडकास्ट से क्या तात्पर्य है। तो पॉडकास्ट का मतलब होता है कि वहाँ एक ही स्थान पर, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हैं कि पॉडकास्ट से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा नहीं आता है, अगर आपकी इच्छा है पढ़ने की तो पढ़ लीजिएगा, हालांकि कई बार मतलब कि नहीं आया तो एक आधा बार पूछा गया, इसलिए मैंने सोचा रख देते हैं कि आ गया तो अच्छी बात, नहीं आया तो कोई बात नहीं। अगला प्रश्न महत्वपूर्ण है, पत्र कितने प्रकार के होते हैं, मैंने आपको ऊपर बताया था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन है कि सरकारी पत्र किसे कहते हैं, तो जान लीजिए सरकारी पत्र किसे कहते हैं, ध्यान से सुनेंगे। सरकार के कामकाज से संबंधित पत्र सरकारी यानी कि शासकीय पत्र ऑफिशियल लेटर कहलाते हैं। इनका प्रयोग सरकारी विभाग, जितने भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट विभाग होते हैं और ऑफिस होते हैं, कार्यालय के द्वारा किया जाता है। सरकार के कामकाज के संबंध में अनेक तरह के पत्राचार किए जाते हैं। इस प्रक्रिया में सबसे अधिक जो प्रयोग है वो सरकारी पत्रों का होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार लिखेंगे आप सरकारी पत्रों के बारे में, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आवेदन पत्र किसे कहते हैं, जिसको आप लोग बोलते हैं एप्लीकेशन लेटर, ठीक है, जानते हैं एप्लीकेशन या फिर आवेदन, ठीक है। तो आवेदन पत्र किसे कहते हैं, सिंपल सा लिखेंगे कि आवेदन पत्र यानी कि एप्लीकेशन शब्द से ही स्पष्ट हो जाता है कि अपने से बड़े अधिकारी को ही लिखे जाने वाला पत्र आवेदन पत्र कहलाता है। आवेदन पत्र में अपनी स्थिति से अधिकारी को अवगत कराते हुए अपेक्षित सहायता या अनुकूल कार्यवाही की प्रार्थना की जाती है किसी भी अधिकारी को, ठीक है। तो सिंपल सी परिभाषा आप लोग तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ओके, बीए के स्टूडेंट है तो स्मार्ट तो है ही आप लोग, ठीक है, इतना समझ ही जाएंगे। अगला प्रश्न है कि कार्यालय हिंदी और सामान्य हिंदी में संबंध बताइए, अंतर बताइए, यानी कि जो कार्यालय यानी कि ऑफिसों में जो हिंदी यूज होती है और सामान्य जो आम हम लोग बोलचाल में यूज करते हैं वो सामान्य हिंदी होती है, तो दोनों में डिफरेंस बताना बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। तो पहले सामान्य हिंदी के बारे में जान लेते हैं। सामान्य हिंदी का प्रयोग संवेदनाओं की अभिव्यक्ति के लिए किया जाता है। इसमें सामाजिक अपने राग, द्वेष, क्रोध, राष्ट्र प्रेम तथा विद्रोह की अभिव्यक्तियों की आवश्यकता अनुरूप प्रयोग में लाता है। लेकिन जो कार्यालय हिंदी होती है, कार्यालय हिंदी का संबंध सामाजिक की संवेदनाओं या भावनाओं से नहीं होता है और न ही सामाजिक के विचारों को अभिव्यक्त प्रदान करती है। ये सिर्फ और सिर्फ शासन से जनता के बीच या फिर सॉरी शासन जो होता है यानी प्रशासन जो होता है, गवर्नमेंट होती है, वो अपने यूज के लिए अपने ऑफिस में एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस या फिर एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय अपने डिपार्टमेंट में वो जिस भाषा को यूज करती है या फिर जिस हिंदी को यूज करती है उसको कार्यालय हिंदी बोलते हैं, ध्यान रखेंगे। अगला कि विज्ञापन से आप क्या समझते हैं, जिसको आप लोग हिंदी में इंग्लिश में एडवर्टाइजमेंट बोलते हैं, ऐड बोलते हैं। तो सिंपल सी बात है, कोई प्रोडक्ट कोई सामान बेचना है या फिर किसी को सेवा देना है या फिर लेना है, ठीक है, उसके संबंध में लोगों को दी जाने वाली सार्वजनिक विज्ञापन या फिर सब जानकारी विज्ञापन कहलाती है। जैसे कि आपने पेपर में देखा होगा, मोबाइल में ऐड आते हैं, टीवी पे ऐड आते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है, उससे लोग जानते हैं उसके बारे में, उस जिस चीज़ का भाई ऐड चलेगा, फिर जिस चीज़ का विज्ञापन होगा उसके बारे में लोग जानेंगे और जानेंगे तो लोग खरीदेंगे, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये सब एक प्रकार से सब ये विज्ञापन है, ऐड है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत कोई भी सामान बेचा भी जाता है और कोई सर्विस जो है वो व्यक्ति लेता है या तो फिर देता है, ठीक है। तो विज्ञापन जब होगा तभी लोग उसके बारे में जानेंगे। जैसे कि मान लीजिए कि आपका कोई शॉप है, ठीक है, हाँ मान लीजिए आपकी शॉप है किराना स्टोर की, तो किराना स्टोर की शॉप कौन जानेगा, कौन जानेगा? जब तक आप, आप उसे ऑनलाइन कर देंगे तो ऑनलाइन कुछ कस्टमर बना लेंगे, तो कुछ वो ऑर्डर करेंगे, आप उनको भेज देंगे, तब वो जाके आ जाएगा, ऑनलाइन आ जाएगा और आप उसका प्रचार प्रसार कराएंगे लोगों से, ठीक है, ऐड के माध्यम पे, तो उसको कहा जाएगा एडवर्टाइजमेंट, ठीक है। तो बहुत सारी परिभाषाएं हैं विज्ञापन की अलग-अलग, जो कि मैंने कई बार आप लोगों को एक्सप्लेन भी किया अच्छे पे, तो इस प्रकार लिखेंगे, ठीक है, विज्ञापन के बारे में। ओके, प्रमुख प्रश्न है। अब प्रश्न आ गया कि सरकारी पत्र और अर्ध सरकारी पत्र, सॉरी अर्ध सरकारी पत्र और अर्ध शासकीय पत्र, ठीक है, दोनों सिमिलर होते हैं, इनके बारे में बताइए। तो उत्तर लिखेंगे कि जब किसी आवश्यक काम की ओर संबंधित अधिकारी का ध्यान तुरंत आकृष्ट कराना हो, सरकार के किसी आदेश का परिपालन शीघ्र कराना हो, किसी विभाग की कोई जानकारी अविलंब लेना हो तब अर्ध सरकारी पत्र भेजे जाते हैं। इन पत्रों को औपचारिकता का पालन नहीं किया जाता है, ठीक है। मतलब कि कोई इमरजेंसी केस में हम अर्ध सरकारी पत्र का यूज करते हैं। कोई काम को गवर्नमेंट जो बहुत सारे एम्प्लॉय होते हैं, बहुत सारे अधिकारी होते हैं, तो उनको कोई आप काम मतलब कोई आपका समस्या है फिर कोई बात है तो उनका ध्यान तुरंत अपनी ओर आकर्षित कराने के फिर अपने काम की ओर लाने के लिए तो वहाँ पर आप लोग अर्ध सरकारी पत्र उनको लिखते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे हम लोग अर्ध सरकारी पत्र, ठीक है, पढ़ लीजिएगा। प्रेस विज्ञापन भी बहुत बड़ा टॉपिक, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है प्रारूपण, ये भी कई बार प्रश्न आ चुका है। देखिए मॉडल पेपर में जो प्रश्न था उसी का उत्तर देख लीजिए। अभी जो मॉडल पेपर प्रस्तुत किया तो उसमें क्वेश्चन पूछा गया था। टिप्पण और टिप्पणी के, टिप्पण और टिप्पणी दोनों अलग अलग हैं लेकिन सिमिलर हैं, दोनों के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। टिप्पण और टिप्पणी में अंतर बताइए, डिफरेंस बताइए, बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन है, सिंपल सा उत्तर देख लीजिए। टिप्पणी में किसी विषय पर अपने विचारों को संक्षिप्त रूप में व्यक्त किया जाता है, जबकि टिप्पण विशेष रूप से सरकारी कार्यालयों से अधिकारियों कर्मचारियों के आपस में अपनी बातचीत को संप्रेषित करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इसे हरे रंग की नोट शीट में पर लिखा जा सकता है, ठीक है, लिखा जाता है। तो इस प्रकार लिखेंगे टिप्पण और टिप्पणी के बारे में, बहुत ही प्रमुख प्रश्न आएगा पक्का। कंप्यूटर से आपका क्या ऐसा है। इसी तरह के इस वीडियो में बहुत सारे प्रश्न हैं जो पिछले वर्षों में बार बार पूछे गए हैं, उन सभी प्रश्नों प्रश्न हैं और उसका उत्तर है। ये कुल मिला के महासंग्राम पीडीएफ है। अगर आप ये पीडीएफ में दिए गए सारे क्वेश्चन तैयार कर लेंगे तो आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। और ये पूरी पूरी महासंग्राम पीडीएफ को अगर प्राप्त करना है, लेना है, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group पे और Telegram पे ज्वाइन हो जाना है। और WhatsApp Group से जैसे आप ज्वाइन होंगे, ठीक है, ज्वाइन होने के बाद आपको एडमिन का ऑप्शन मिलेगा, क्योंकि इसमें आप मैसेज तो भेज नहीं सकते। ग्रुप पे जैसे ज्वाइन होंगे तो आपको एडमिन का एक ऑप्शन नीला नीला दिखेगा नीचे, ठीक है, तो उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर दिख जाएगा, ठीक है, तो हमारा व्हाट्सअप नंबर दिख जाएगा, उसी पे मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है, मैसेज करने के लिए आ जाएगा तो मैसेज कर दीजिएगा, बोल दीजिएगा सर हमें BA 2nd semester hindi की महासंग्राम पीडीएफ चाहिए। जैसे आप इतना बोलेंगे हम आपको तुरंत के तुरंत वो पीडीएफ सेंड कर देंगे, तो अपने एग्जाम की तैयारी तैयारी कर लीजिएगा। और बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है, और कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछे। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।